Hello friends, आज मैं आप सबके साथ बहुत ही टेस्टी मीठी मठरी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप इस तरीके से एक बार मीठी मठरी ज़रूर ट्राई करिएगा। वैसे तो आपने बहुत बार मतलब शंकरपारे खाए होंगे जो शक्कर के साथ कोट करके बनाते, लेकिन आज जो मैं बनाने वाली हूँ ना वो बहुत ही अलग है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। विदाउट हम शुगर सिरप के इस मीठी मठरी को तैयार करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना शुरू करते हैं। एक मिक्सिंग बाउल में हम दो कप ले लेते हैं मैदा। तो अभी Holi है तो चाहे तो आप आधा मैदा आधा आटा भी कर सकते हो, या आप सिर्फ आटे से भी बना सकते हो, और या फिर मेरे तरीके से सिर्फ मैदे से भी बना सकते हो। तो जैसा लाइक करें आप यहाँ पे कर सकते हो। दो कप मैदे के लिए यहाँ पे आपको हाफ कप घी डालना है। देसी घी का यूज़ करेंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। वैसे आप यहाँ पे ऑयल का यूज़ भी कर सकते हो। घी डालने के बाद आटे में अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो अब इसे मीठा करने के लिए हम शुगर सिरप डालेंगे। तो मेरे पास ये शुगर सिरप बचा हुआ था, मैंने अभी जलेबी बनाई थी, फिर मैंने इमरती बनाई, तो उसी की चाशनी ये बची हुई थी, तो मैं उसी का यूज़ आज इस मठरी में कर रही हूँ। अगर आपके पास चाशनी नहीं है तो आप यहाँ पे शुगर पाउडर डालिए एक कप और हाफ कप पानी डाल दीजिए, उससे आप डो तैयार कर सकते हो। चाशनी है बची हुई तो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो मेरी तरीके से। तो मैंने एक कप चाशनी लिया है, थोड़ा-थोड़ा चाशनी डालते हुए हम इसका एक सुपर सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। मतलब बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करेंगे और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं रखेंगे। मतलब जो रोटी का आटा लगाते हैं ना, उससे थोड़ा सा टाइट रहेगा। और थोड़ा-थोड़ा सिरप डालते हुए हम तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस Holi में बहुत लोग मतलब गुलाब जामुन वगैरह बनाते हैं, तो अगर चाशनी बच जाए तो इस तरीके से आप उस चाशनी को यूज़ कर सकते हो। बची हुई चाशनी का ही यूज़ करके मैंने आज मठरी बना करके तैयार किया है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी मठरी बन करके तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो डो मेरा तैयार हो गया। तो अब इस डो को हम 10 मिनट के लिए रेस्ट में रखेंगे ढक करके, और 10 मिनट के बाद आप देख सकते हो डो हमारा बहुत ही परफेक्ट सेट हो गया है। तो अब हम इसकी मठरी बना सकते हैं। तो फटाफट से हम इसका एक बड़ा हिस्सा ले लेते हैं और इसे हम किसी भी चकले पे आप या मेरे तरीके से बोर्ड पे आप इसे बेल सकते हो। मतलब ये बोर्ड में बेल रही हूँ ना, तो इससे क्या होगा, एक बैच में ही ढेर सारी मठरी हमारी तैयार हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, बस बड़ा सा लोई बना लेना है आपको डो का और इस तरीके से बेल लेना है। जो ये मतलब किनारा फट रहा है ना, उसकी फिक्र आपको नहीं करनी है। ये जो फट रहा है उसे हम काट करके बाहर कर देंगे और इस तरीके से हम बेल लेते हैं। थोड़ा सा आप चाहें तो हाथों से बराबर करते हुए इसे बेलिएगा।
तो बस इस तरीके से हम इसे लंबा से बेल लेते हैं और अब नाइफ लेंगे। नाइफ की मदद से हम इसकी मतलब कटिंग करेंगे। तो पीसेस आप बड़े, छोटे या ट्रायंगल, स्क्वायर कैसा भी जैसा पसंद करें ना, मतलब कहने का है कि वैसा आप इसे शेप दे सकते हो अपनी पसंद के अनुसार। तो मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा पार्ट जो मतलब फटा वाला पार्ट है ना, क्रैक वाला, उसे मैं बाहर कर रही हूँ। तो इस तरीके से हम कट कर लेते हैं। मैंने simple मतलब स्क्वायर शेप रखा है, नहीं तो आप यहाँ पे इसे जैसे हम नॉर्मल डायमंड शेप की वो मठरी वगैरह बनाते हैं ना, आप वहाँ पे यहाँ पे इसको वैसा भी आ, कट कर सकते हो, जैसा मतलब पसंद करें यहाँ पे आप कटिंग करके तैयार कर सकते हो मठरी को। तो मैंने यहाँ पे नॉर्मल कटिंग करी है स्क्वायर शेप की। तो आप देख सकते हो बहुत ही परफेक्ट हमारी ये मठरी के पीसेस कट हो रहे हैं। तो इसी तरीके से मैं इसे कट करके तैयार कर लेती हूँ। थोड़े बड़े पीसेस मैंने रखे हैं। ये ना खाने में बिल्कुल बिस्किट के तरीके से लगते हैं, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही परफेक्ट बन करके तैयार होते हैं। तो आप भी इस Holi में ना कुछ नया और कुछ अलग ट्राई करिएगा। मीठी मठरी भी बनाते हैं हम लोग, नमकीन भी बनाते हैं, तो जब मीठी बनाइएगा तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करिएगा। ये बनाना भी बहुत आसान है और बहुत ही परफेक्ट बनती हैं। आपको मैं दिखा रही हूँ कि थोड़ा सा मैंने इसे मोटा ही बेला था और मोटी ही कट करी है, मतलब बहुत ज़्यादा पतली नहीं करनी है, पतली कर देंगे ना तो लेयर्स नहीं आएंगी, मोटी कट करेंगे तो परफेक्ट लेयर दिखेंगी। अब चलिए इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। तो एक बैच को मैंने मतलब बेल लिया था, कट कर लिया है। ऑयल भी मैंने गर्म होने के लिए रख दिया था। बहुत ही हल्के बबल्स आ रहे हैं, इसका मतलब है कि ऑयल परफेक्ट गर्म है। मतलब बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे ऑयल को गर्म नहीं करके रखना है इसे फ्राई करने के लिए। नॉर्मल गर्म ऑयल में ही हमें मठरी को ट्रांसफ़र करना है। और अभी इसमें ना हमें मतलब बिल्कुल भी स्पैचुला वगैरह नहीं लगाना है, इसे हमें टर्न नहीं करना है। दो मिनट आप इसे आराम से इसी तरीके से आ, मतलब फ्राई होने दीजिए। अभी जब मैंने डाला है ना ऑयल में तो ये बैठ गई हैं। जैसे ये फ्राई हो जाएंगी तो ये ऊपर आने लगेंगी, मतलब ऑयल में तैरने लग जाएंगी। तो मैंने सारी ही इसी तरीके से मठरी को निकाल लिया था और मतलब मैं ना शूट करना भूल गई, तो लास्ट में जब मैं निकाल रही तब मुझे ध्यान आया मैंने शूट तो किया ही नहीं है, तो फिर मैंने लास्ट में इसे इस तरीके से शूट कर लिया। तो एक बैच हमारा फ्राई हो चुका है, सेकंड बैच को भी हम सेम प्रोसेस से फ्राई कर लेते हैं। फटाफट से ही फ्राई करना है, मतलब दो मिनट के बाद आपको इसे टर्न करना है दूसरी साइड पकाने के लिए। जो ऊपर वाला साइड है ना उसे आप दो मिनट मतलब जब ये तैरने लगे तब आपको इसे पलट लेना है। इस तरीके से देख सकते हो जो ऊपर आ रहे हैं ना वो, और मैंने पलटने के बाद इसे दूसरी साइड भी हल्का लाइट मतलब गोल्डन कलर दिया है और इसे मैंने फ्राई कर लिया है।
मतलब इसमें ना बहुत अच्छा कलर आ जाएगा, ये अपने साइज़ से दोगुनी हो जाएंगी, क्रैक आ जाएगा, तभी आपको समझ लेना है कि हमारी जो मठरी है वो पक चुकी हैं, आपको इन्हें ऑयल से बाहर कर लेना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट हमारी ये मीठी मठरियाँ तैयार हो चुकी हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, घर में बच्चे बड़ों सभी को बहुत पसंद आने वाली है। एक मठरी को मैं आपको क्रश करके दिखा रही हूँ कि कितनी ज़्यादा परफेक्ट हमारी मठरी बनी है। तो ये खाने में ना बिल्कुल बिस्किट के तरीके से हैं, आप देख सकते हो अंदर तक पके हैं। एक बार ट्राई करिएगा। वीडियो अगर पसंद आएगी तो like my video and subscribe to my channel.